बहुत कम ऐसी movie हैं जिससे देखकर बहु जादा relaxed फील करते हैं जिसके अंदर कोई propaganda नहीं होता और आज जिस movie के बारे में बात करने वाला हूँ मैं यह ही कहूँगा कि यह वाली जो movie है बहुत जादा relaxing है मतलब आप जब यह movie देखोगे तो आपकी जो परिशानिया है वो जब तक ये movie चल रही है मैं इतनी guarantee देता हूं कि वो तब तक के लिए तो नहीं रहने वाली यानि दो घंटे तक तो आपके सामने जो भी परिशानिया आपके सामने वो नहीं रहेगी आपकी जो परिशानी है वो आप थोड़ी देर के लिए तो भूल जाओगे ये जो मुवी है ऐसा फिल आपको जुरूर कराने वाली है नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में बात करने वालो लायन मुवी के बारे में एक बहुत खूबसूरत मुवी से कह सकते हैं और ये एक रियल स्टोरी के उपर बेस है इसे डारेक्ट के है गर्थ डैविश ने और एक बुक आई थी एलोंग वे होंग जिसके उपर ये अधारित है जो रियल स्टोरी के उपर है और इसमें कास्ट है देव पर टेल, निकोल किड्मैन, रूनी मारा और बाकी एनक अलाकार नवाजुदिन सिद्धी की सरकी भी आपको इसमें अपिरेंस देखने को मिलती है अब कहानी की बात करें तो वो 5-6 साल का एक लड़का सारू नाम है जिसका वो अपनी मा के साथ, अपनी भाई गुड्डू के साथ और अपनी बहन के साथ रहता है घर में ये रहते हुए दिखाये गए है गुड्डू जो है वो कुछ टाइम के लिए इसकी एक ऐसी रूटीन है कि वो कुछ टाइम के लिए काम के लिए बाहर जाता है घर से कुछ दिनों के लिए बाहर चला जाता है और फिर कुछ दिन बाद घर पे आता है इस बार फिर से घर से बाहर जाने वाला कुछ करीबन एक हफ़ते के लिए और इस बार सारू से कहते है कि वो भी इसको अपने साथ ले जाए उसको लेकिन गुड़ू से मना करते ही कि उससे कुछ काम नहीं हो पाएगा लेकिन जिद्द करने के बावजुदá गुडू जो है वो सारु का अपने साथ ले जाता है और वहां पर जो यह जाते हैं एक रैल वेस्टेशन पर जाते हैं रैल वेस्टेशन के वहां पर जाकर यह रेल में कुछ जो रुपे गर गए हैं या फिर कुछ चीजें जो गिर गई हैं, उन्हें ढूंडते हैं ताकि उससे वो पैसे बना सकें, अब सारू ये जो काम करके ठक जाता है, और उसको नीद आने लग जाती है, तो गुड़ू से एक रेल्वे स्टेशन पर सुला कर बाकी का काम करने के लिए चला जाता है, उसक इसको बाहर से बंद कर दिया जाता है, और ये जाके जो रुकती है, वो काफी दिन तक इस ट्रेन में रहता है, जब इसकी नीद कुलती है, देखता है कि ट्रेन जो है, वो चल पड़ी है, काफी चिलाता है, कोई इसकी मदद नहीं करता, और ये जो ट्रेन है, वो जाके है गनेस तले उसे ये भी नहीं पता कि गनेस तले है कहां पर बस इस नाम के वरोसे वो अपने भाई को डूड़ने में लगा हुए अपनी मा को डूड़ने में लगा हुए अपने घर को डूड़ने में लगा हुए लेकिन कहीं पर पर भी कुछ नहीं होता और इस वीच उसे बहुत सारी परिशानियां भी मिलती हैं कि भी उसे बच्चा चकने वाले लोग भी मिलते हैं लेकिन वहां से वो अपनी जान बचा कर भागता है जैसे वो जान बचा कर भागता है तो उसे एक औरत मिलती है जहां पर आपको नवाजोदिन सिद्गी सर की थोड़ी बहुत अपीरिंस आपको वहां देखने को मिलेगी वो इनका जो है इसे बच्चे को बेचना चाहते थे लब तब सरू वहां पर इनकी जो अंदर की intention है वो समझ आता है और फिर वहां से एक परिवार के तोरह उसे अडोप्ट कर लिया जाता है अब सुरू जो है पहले अपने गाउं से 16 किलोमेटर दूर कलकता में अब कलकता से अब वो जाने वाला है ऑस्ट्रेलिया क्योंकि एक ऑस्ट्रेलियन परिवार ने उसे अडोप्ट कर लिया अब अपनी जो life है अब वहां पर जाता है यह 1986 की जो है यहां पर जो वो उस्टेलिया जाता है 1986 की जो दिखाया गया उस वक्त वो time होता है वो year होता है अब वो जब तक बड़ा होता है तब तक वो वहीं रहता है कि अब 20 साल अचानक से गुजरते हुए दिखाते हैं कि उसक याद आता है कि उसका एक भाई है उसकी माँ है वैसे दिखाया गया उसे कुछ चीजें याद आती रहती लेकिन वो अपनी life में ऐसे खो गया था जो उसको जो life दी गई थी एक इतनी luxury life जो से मिल रही थी बस उस उस आलस में उसके कारण वो अपने परिवार को बोल गया थ लेकिन अब एक होता है कि maturity का level कह सकते हो कि अब उसे वो चीजें अब तडपा रही है कि अब उसे tension होगी कि उसकी मा कैसी होगी उसका वेट कर रही होगी उसका भाई कैसा होगा उसकी बहन कैसी होगी सब उसका वेट करे होगी वो किस हालत में होगी यह सब चीजें इसके अ परफॉर्मेंस हर एक सिंगल आर्टिस ने जो अपनी परफॉर्मेंस दिया वह बहुत जादा मुझे जवर्दस लगी यहांवर और पच्छी साल बाद एक लड़का अपने गाउं से गुम हुआ वह अपने मा से मिलता है अपनी बहन से मिलता है उसे पता चलता है कि इसके भा हार नहीं मानना चाहिए कि कितनी भी बड़ी मुश्किले आ जाए ऐसा ही यहां पर सरू जो है वह अपने परिवार को डूणने के लिए जो करता है इसको देखके अमें ऐसा फील होता है कि सरू जो है वह सिर्फ गूगल मैप के द्वारा गूगल अर्थ उस टाइम जो है व मेरा गाव जो है ऐसा दिखता था उस मैप में उसको दिखाया जाता है एक सैटलाइट व्यू जो आपने देखके होगा कि सैटलाइट व्यू में आपको थोड़ी जलक मिल जाती है कि हाँ भी ऐसा मेरा घर है यहां पर कुछ मयाव गुमा करता था ऐसी गलिया थी तो ऐसी उसे व्यू ऐसा दिखता है और अगर यह इमेजिनेशन पर अधारित मूवी होती तो हम कहते कि यार नहीं आ रहा है ऐसा कुछ हो सकता है क्या कौन ऐसा इंसान एक गूगल अर्थ पे या मैप पे अपने परिवार को डूँड सकता है अपने जगा को डूँड सकता है बट अच्छल में ऐसा हुआ है तो यह सब चीजे जो मैं देखी ना यार कमाल की थी कि एक लड़के ने जिसको सिरफ और सिरफ एक नाम पता है गनेश तलिव उसके अलावा उससे कुछ नहीं पता कि उसका परिवार कहां पर है वो बाकी कोशिश करता हूँ इसमें दिखाता है लेकिन फेल होता है ऐसा नहीं कि उसने एक चुटकी बज़ाई उसको परिवार मिलके लोगी वो बहुत महनत करता है बहुत टाइम लगता है इसको ढूंडने में उसको मिल भी जाता है ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूँ कि उसको उसने गूगल अर्थ खोली और उसको सब कुछ उपर ताली में सजावा मिलका नहीं उसे कोशिश करनी पड़ी उसे कुछ चीजों का यूज करना पड़ा कि उसको कितने दिन रहना पड़ा स्पीड उसने कैलकुलेट की बहुत सारी चीज़ उसने यहां पर कैलकुलेट की बट वो फेल होता है फिर अचानक से उसे वो ऐस स्क्रोलिंग कर रहा था मैप में उससे पता चलता है कि यह फोड़ी सी दूर यहीं पर जाके उससे पता चलते कि ए तो मेरा यह गाओं है तो उसे पता चलता है कि उसने अपने घर को ढूंड लिया है पच्चीश साल बाद एक लड़का जो लापता हुग आपने गाओं से अपनी मां से मिलता है अपनी बहenn से मिलता है यह वाली जो चीज जो थी क्यार, इसको मैं बेयान नहीं कर सकता है और real में जो 사u जो है उसकी last में जो movie ending होती है इसमें दिखाया जाते है कि real में वो कैसा है उसकी माँ कैसी है उसकी जो Australian माँ है वो कैसी है सारी जो real footage है वो भी दिखाया जाती है और इसमें यह मत सोचना कि मैंने सारे की सारी movie जो बता आ Raphael जब आप इसको देखोगे तो आप बेशक इस मुवी के साथ connect हो जाओगे और इसमें कोई spoilers नहीं आपने बेशक अगर आप लोगों ने इसकी अगर ट्रेलर भी देख लिया हो तो आपको पता चल जाएगा किस बेस पर है एक गुमसुदा हुए बच्चे की जो भारत में गु अलवार से आकर मिलते हैं एक खूबसूरत कहानी कहूंगा यार बहुत relaxing जिसे देखकर मैंने बहुत जादे रिलैक्स किया, enjoy किया और हैरान भी हुआ, performance भी काफी अच्छी, story भी काफी अच्छी, direction भी बहुत अच्छा बाकी मैं इस मुवी को देना चाहूँगा, 8.5 out of 10 star, अगर आप लोगों ने ये मुवी देख रखी है, तो please मुझे बताना है कि आप लोगों को ये मुवी कैसी लगी, अगर नहीं देखी, और यार सच में यार, मैं बहुत टाइम से ढूंड रहा था यार, कोई ऐसी मुव मुझे मिल जाए, जिसे देख कर कह सकूँ कि हाँ यार, ये अच्छी मुवी है, एक entertaining मुवी है, इससे कुछ सीखने को मिलता है, ये बहुत relaxing मुवी है, तो ये वाली वो मुवी मैं कहूंगा कि आप जुरूर जाकर देखो, अगर नहीं देखी है, और बाकी जिन्हों ने द सबना हुए, मुझे सब्से जाए तो सब्सक्राइब कर नहीं हुले घरनी though एक गुगल पर आपने परिवार को डूंढ रहा है, और जगा को ये अइसा, जन्यों को कोशिश करें, तो कर सकता है, और अब खhardπर इसके नाम पर आ जाता है, और इसका नाम नाम लॉइन, उसमे शारू-सारू इसका नाम नहीं था, इसका एक्ष्वल निम जो था वो शेरू था शेरू हां, शेरू था जिसको इंग्लिश में लाएं नहीं कहेंगे, तो यह जो था वो इसके मुवी के उपर नाम रखा गय है, कर बस आज के लिए थे था इस वीडियो में, तैंक्स वर झाल